साथियों, क्वेश्चन नंबर एक है स्टैटिक जीके से और इस प्रैक्टिस टेस्ट में आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं स्टैटिक जीके से, जो आपको हेल्प करेंगे अपकमिंग गवर्नमेंट Exam के लिए, चाहे आप तैयारी कर रहे हो NTPC के लिए, CPO के लिए, RPF के लिए, सभी Exam के अंदर आपको स्टैटिक जीके से क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो किस प्रकार के क्वेश्चन रहते हैं इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं, तो आपको ध्यानपूर्वक पूरी वीडियो देखनी है और क्वेश्चन को नोट डाउन करना है या वीडियो को सेव कर लेना ताकि आप रिवीजन भी कर सकें। तो यहाँ पे आपको बताना है बेलारूस की राजधानी क्या है। तो बेलारूस की राजधानी है ब्रुसेल, ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर है और आप यहाँ पे इसका मैप भी देख सकते हो। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर दो है और आपको बताना है भूटान की मुद्रा का नाम। तो भूटान की मुद्रा का नाम है नगुलट्रम, ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर तीन है और क्वेश्चन नंबर तीन में आपको बताना है कंबोडिया की राजधानी का नाम। तो कंबोडिया की राजधानी का नाम है नोम पेन्ह, ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों, क्वेश्चन नंबर चार है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप देख सकते हो ये Question NTPC से पूछा गया था 2021 में। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस राज्य का राज्य पशु विशाल गिलहरी है? तो आपको उस राज्य का नाम बताना है जिसका राज्य पशु विशाल गिलहरी है। तो उस राज्य का नाम है महाराष्ट्र, ऑप्शन वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर पाँच है और क्वेश्चन नंबर पाँच भी NTPC से पूछा गया था 2021 में। क्वेश्चन क्या है, भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है, ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको Exam में देखने को मिल जाएंगे, तो ध्यान रखना है भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर छः है और क्वेश्चन नंबर छः में आपको बताना है चंदन डैश राज्य का वृक्ष है। तो चंदन किस राज्य का वृक्ष है? तो ये कर्नाटक राज्य का वृक्ष है, ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आप देख सकते हो NTPC से पूछा गया था 2021 में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों, क्वेश्चन नंबर सात है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस प्रकार के क्वेश्चन स्टैटिक जीके से काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं और आप देख सकते हो किस प्रकार का क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन सा फूल मणिपुर राज्य का फूल है? तो आपको मणिपुर राज्य के फूल का नाम बताना है। तो मणिपुर राज्य का फूल का नाम है शिरुई लिली, ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर है। और आप यहाँ देख सकते हो ये Question SSC के CHSL में पूछा गया था 2021 में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। साथियों, क्वेश्चन नंबर आठ है और आपको बताना है सारस कहाँ का राज्य पक्षी है? तो सारस उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पक्षी है, ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों क्वेश्चन नंबर नौ है और आपको बताना है निम्नलिखित में से राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? तो राजस्थान के राज्य पक्षी का नाम है सोन चिड़िया। ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर है। और आप देख सकते हो ये Question एसएससी के एमटीएस से पूछा गया था 2021 में। इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के राज्य पक्षी का नाम है सोन चिड़िया। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर 10 है और यहाँ पे आपको बताना है केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में स्थित है। ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों क्वेश्चन नंबर 11 है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। किस देश का राष्ट्रीय पशु पवित्र गाय है? तो आपको बताना है उस देश का नाम जिसका राष्ट्रीय पशु पवित्र गाय है, तो उस देश का नाम है नेपाल। ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर है। और आप देख सकते हो ये Question एनटीपीसी से पूछा गया था 2022 में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। साथियों क्वेश्चन नंबर 12 है, इजी क्वेश्चन है, आपको बताना है पालतू पशुओं की श्रेणी में राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? तो आपको पता है राजस्थान का राज्य पशु ऊंट है। ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर बनेगा। और ये क्वेश्चन भी एनटीपीसी से पूछा गया था 2022 में। ठीक है, और अगर आपको हमारे क्वेश्चन ठीक लगते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर 13 है और आपको बताना है राजस्थान का राज्य पुष्प का नाम। तो राजस्थान के राज्य पुष्प का नाम है रोहिड़ा। ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों क्वेश्चन नंबर 14 है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। ये क्वेश्चन सीजीएल में पूछा गया था 2022 में। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस पशु को भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में स्थान नहीं मिला है? तो आपको उस पशु का नाम बताना है दिए गए विकल्प में जिसको भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में स्थान नहीं दिया गया है। तो उस पशु का नाम है ऊंट। ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर है। ऊंट को भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में स्थान नहीं मिला है। ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों क्वेश्चन नंबर 15 है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी है। निम्न में से कौन सा पक्षी भोजन चुराने के लिए अन्य पक्षियों की आवाज निकालता है? तो आपको उस पक्षी का नाम बताना है जो भोजन चुराने के लिए अन्य पक्षियों की भी आवाज निकालता है। तो उस पक्षी का नाम है ड्रागो। ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर है। और यहाँ पे इसकी आप पिक्चर भी देख सकते हो। ठीक है, और ये क्वेश्चन आप देख सकते हो एनटीपी से पूछा गया था 2022 में, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर 16 है और आपको बताना है घुड़ावन को राजस्थान का राज्य पक्षी कब घोषित किया गया? तो घुड़ावन को राजस्थान का राज्य पक्षी उन्नीस में घोषित किया गया। ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। निम्नलिखित में से कौन महाराष्ट्र का राज्य वृक्ष है? तो आपको महाराष्ट्र के राज्य वृक्ष का नाम बताना है, तो उसका नाम है आम। ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर है। और आप देख सकते हो ये क्वेश्चन एसएससी के एमटीएस से पूछा गया था 2021 में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको ये भी। साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित में से कौन एक उड़ानहीन पक्षी है? दिए गए विकल्प में से आपको बताना है उड़ानहीन पक्षी कौन सा है। तो उड़ानहीन पक्षी कीवी है। ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर है और आप इसकी पिक्चर यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर 19 है, काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं Exam के अंदर, तो ध्यान रखना है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर 20 है और ये क्वेश्चन भी एसएससी के Exam में पूछा गया था। भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में स्थित है। ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो साथियों यहाँ पे हमने टॉप 20 क्वेश्चन कवर करे हैं स्टैटिक जीके से। सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर हैं, Exam में पूछ लिए जाते हैं, तो आपको आइडिया होना चाहिए। इस वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक देखना है, क्वेश्चन को नोट डाउन कर लेना या वीडियो को सेव कर लेना ताकि आप एक से दो बार रिवीजन कर लें, तो यहाँ से कोई क्वेश्चन बने तो आप इजीली अटैम्प्ट कर लें। ठीक है, और इसी प्रकार की और भी वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन क्लिक कर सकते हैं ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।